Hello everyone, you are most welcome on my YouTube channel. So last videos में, लास्ट सेशन में हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कस किया कि कैसे टाइटल टैग को ऑप्टिमाइज कैसे करते हैं, कैसे मेटा डिस्क्रिप्शन को ऑप्टिमाइज करते हैं। So today we are going to discuss how we can optimize header tag H1, H2, H3, H4, H5, H6। तो कैसे header tag को, H1 tags को हम लोग ऑप्टिमाइज करेंगे, इसका इम्पोर्टेंस क्या होता है, कहाँ पे दिखता है, कहाँ पे यूज़ करते हैं, सारी चीज़ों को आज डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो what is header tag? Header tag actually में होता क्या है? तो header tag किसी भी webpage के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है, वो सबसे टॉप में होता है और हेडिंग का सबसे इम्पॉर्टेंट मेन चीज होता है। So header tags are HTML tags that tells a browser what styling it should use to display a piece of text on a web page. Now H1 tags are used to denote most important text. जो भी H1 tags होता है वो सबसे पहले किसी भी webpage पे सबसे टॉप में यूज़ किया जाता है। इसके बाद H2 यूज़ करते हैं, then H3, H4, H5 and H6। Total HTML में H1 to H6 होते हैं टैग्स, बट जनरली ये देखने को मिलता है कि H1 to H3 सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं, रेयर केसेस में H4 use होते हैं, इससे ज़्यादा कभी जरूरत नहीं पड़ता है। सो H1 to H4 में सारी चीज़ें हो जाती हैं। आप यदि स्ट्रक्चर्ड वे में आप राइट करते हैं, आप वेब पेजेस को, अपने पेजेस को ऑप्टिमाइज करते हैं, तो इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पर एक दो चीज़ें क्लियर कर देते हैं, जैसे कि हम लोगों ने पहले डिस्कस किया था title tags, and today we are going to discuss H1 H2 means header tag. So इन दोनों में क्या फ़र्क होता है या क्या दोनों एक ही जैसे होते हैं? एक्चुअली में आप देखोगे तो एक क्लोजली रिलेटेड होते हैं एक दूसरे से। टाइटल टैग क्या होता है? टाइटल टैग कभी भी आपके webpage पे नहीं दिखेगा। वो टाइटल टैग हमेशा SERP के लिए बनाए जाते हैं, जो कि सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस पे, यानी जब गूगल पे कोई चीज़ सर्च डालते हैं तो वहाँ पर जो दिखता है वहाँ पर टाइटल टैग जो हम लोग लगाते हैं उसके वजह से वो दिखता है। बट H1 tag जो होता है वो जो भी आपका webpage जो होता है, जो भी जैसे कि आप बहुत सारे वेब पेजेज आप बनाते हैं, P1 हो गया, P2 हो गया, P3 हो गया, ऐसे आप वेब पेजेज बनाते हैं, तो हर एक पेजेज पे जो आप कंटेंट राइट करते हैं वहाँ पर हम लोग H1 tag राइट करते हैं। और ये H1 tag जो होता है वो जो टाइटल यहाँ पर जो हेडिंग्स दिखती है टॉप में, वो होता है H1 के वजह से। तो I hope कि ये क्लियर हो गया होगा आपको कि मतलब H1 और means header tag and title tag में क्या डिफरेंसेस होते हैं।
तो इस तरीके से ये दो ये डिफरेंसेस होते हैं। यहाँ पर आप एग्जाम्पल्स में भी ये स्क्रीनशॉट मैंने लिया, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हेडिंग वन जो H1 है वो सबसे टॉप मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, देन H2 है, then H3, then H4, then H5, then H6। इस तरीके से स्ट्रक्चर्ड वे में राइट करते हैं। एक चीज़ और ध्यान रखना चाहिए, टाइटल टैग जो होता है, टाइटल टैग हमेशा हेड के अंदर आता है। टाइटल टैग हमेशा जब भी HTML में कोई भी कोड लिखा जाता है तो टाइटल टैग जो होता है वो हमेशा हेड के अंदर आता है। टाइटल टैग हेड के अंदर आता है। बट वहीं पर यदि H1 की बात करें तो H1 हमेशा बॉडी के अंदर आता है। जितने भी H1, H2, H3, H4, H5, H6 जितने भी H1 means header tags होते हैं सारे बॉडी के अंदर आते हैं। तो ये एक डिफरेंस आपको मालूम होना चाहिए कि मतलब टाइटल टैग हेड के अंदर आता है and H1 to H6 body के अंदर आता है। जब कोई भी क्रॉलर किसी भी webpage पे जाता है, जब कोई भी क्रॉलर किसी भी webpage पे आ, सबसे पहले विजिट करता है तो वो क्या करता है, वन बाय वन, मतलब जैसे क्रॉलर आया, जब यहाँ पे क्रॉलर आता है तो क्या करेगा, वो सबसे पहले जाता है, पहले टाइटल पे जाएगा, फिर H1 पे जाएगा, तो H2 पे जाएगा। तो इस तरह तो क्रॉलर के लिए भी उतना ही इम्पॉर्टेंट होता है टाइटल या H1 tags जितना कि यूज़र के लिए। और गूगल हमेशा बोलता है कि आप यदि यूज़र का ध्यान रख लिए तो क्रॉलर मतलब यूज़र का ध्यान रखना सबसे मस्ट होता है। क्रॉलर का तो रखना ही रखना होता है, लेकिन उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है यूज़र का। अब सपोज दैट किसी बुक की बात करें, यदि कोई भी बुक जो होता है तो बुक में आप देखते हो कि बुक जब आप ओपन करते हो सबसे ऊपर एक टाइटल होता है जिससे आपको पता करता है चलता है। उसके बाद चैप्टर्स होते हैं, चैप्टर्स के अंदर आप जाते हो तो एक एक चैप्टर्स के अंदर पॉइंट वाइज हर एक डिटेल्स लिखे होते हैं। तो ये होता है कि स्ट्रक्चर्ड वे। ऐसे ही सिमिलरली आप यदि एग्जाम में जाते हो, एग्जाम जब देते हो तो एग्जाम में आप हर क्वेश्चंस का प्रॉपरली हेडिंग डालते हो, फिर उसके अंदर सब हेडिंग्स होते हैं, इसलिए क्योंकि एग्जामिनर को इजी हो जाता है चेक करने में या चीज़ों को समझने में। आप बुक जब रीड करते हो प्रॉपरली स्ट्रक्चर्ड वे में राइट रिटर्न होता है तो आप उसको इजीली समझ लेते हो और वो, वो सबसे ज़्यादा यूज़र प्रेफर करता है ऐसे बुक्स को। सिमिलरली यहाँ पे भी है कि आपका हेडर जो होना चाहिए वो ऑप्टिमाइज होना चाहिए, प्रॉपरली होना चाहिए। तो इस तरीके से हम लोग हेडर, टाइटल और HTML में H1 tag को समझ सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने और भी एग्जाम्पल्स लिया है और स्ट्रक्चर को यहाँ पे समझते हैं। अब जैसे इस एग्जाम्पल में देखें तो यहाँ पर H1 सबसे टॉप में है और H1 ही सबसे मेन इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि H1 को जब क्रॉलर आता है और क्रॉल करके जब H1 रीड करता है तो वो समझ में आ जाता है कि ये पूरा जो पेज है ये किस बारे में है। तो H1 ही उसको बताता है कि ये पेज इस टॉपिक पे है और उसी से रिलेटेड वो रैंकिंग में हेल्प करता है। उसके बाद H2 आता है। H2 के अंदर आप H3 यूज़ कर सकते हैं सब हेडिंग्स के लिए, फिर आप H2 यूज़ किए, फिर H3 यूज़ कर सकते हैं, फाइनली कंक्लूजन। तो ये एक स्ट्रक्चर्ड होता है किसी भी वेब पेजेस का। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पे क्या कर रहा है यूज़र, सबसे पहले मतलब वेबसाइट ओनर सबसे पहले H2 यूज़ किया, देन H3 किया, देन यहाँ पे H1 यूज़ कर रहा है जो कि गलत है, फिर H3 यूज़ किया, then H2, then H2। तो ये गलत है। हमेशा H1 should be at the top. ये नहीं कि आप H1 कहीं पे भी राइट कर दे रहे हैं, H1 हमेशा टॉप पे होना चाहिए, देन H2, H3, इस तरीके से। अब इसी को आप यहाँ पर देखो, सबसे पहले H1 राइट किया, then H2, then H3, फिर सब हेडिंग H3, फिर यहाँ पे H2 है और H2 के अंदर H3 sub heading. So this one is correct but this one is not, because H1 यहाँ पर बीच में यूज हो रहा है और इसे यूज होना चाहिए टॉप में। तो ये स्ट्रक्चर हमेशा फॉलो होना चाहिए कि H1 हमेशा टॉप में यूज होना चाहिए, ना कि H2 या H3 के बाद होना चाहिए। कुछ टिप्स हैं, इसे ध्यान रखना चाहिए। लाइक एक ही H1 tag हम अब सब आ, मतलब आपका ये webpage है और इस webpage पे आपने आपने क्या किया कि H1 राइट किया, फिर H2 टैग राइट किया, फिर यहाँ पे H1 टैग राइट कर दिया। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, मतलब मल्टीपल H1 सेम पेज पे नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आप खुद ही गूगल के क्रॉलर को कंफ्यूज कर रहे हो कि एक्चुअली में आपका ये पेज किसके बारे में है। H1 का मतलब ही होता है मेन, मेन हेडिंग, और आप इस यहाँ पर यूज़र को, user as well as crawler दोनों को कंफ्यूज कर रहे हो कि ये पेज किसके बारे में है। तो इस तरीके से नहीं राइट करना चाहिए। दूसरा, आपने सपोज दैट यहाँ पर दो तीन वेब पेजेज बनाए हुए हैं, मतलब P1, P2, P3, और इन सारे पेज मतलब यहाँ पर आपने जो H1 डाला वही H1 tag यहाँ पे भी आप यूज़ कर रहे हो। मतलब जो हेडिंग आपने इसमें डाला वही हेडिंग यहाँ P2 में भी, पेज 2 में भी और पेज 3 में भी डाल रहे हो। ऐसा नहीं करना चाहिए, मतलब एक ही हेडिंग को दूसरी जगह वेबसाइट में नहीं यूज़ करना चाहिए, नहीं तो क्रॉलर कंफ्यूज हो जाएगा और फिर आपके वेब पेजेस के रैंक होने के चांसेस वेरी लेस होंगे। Next one is should use on every page at the top, means H1 हमेशा टॉप में, हर एक पेज के टॉप में यूज़ होना चाहिए, उसके बाद H2 H3 use होना चाहिए, ना कि पहले H2 हो जाए और बाद में H1 हो। Next one is include keyword and intent of the keywords, means जो आपका प्राइमरी कीवर्ड आपने सेलेक्ट किया है उसे H1 के अंदर यूज़ करना चाहिए, इसको ध्यान रखना चाहिए आपको। और इंटेंट यानी जो जिस बारे में आपका है पेज तो उसका इंटेंट क्या है यूज़र के अकॉर्डिंग उसे यूज़ करना चाहिए। Next one is don't over stuff और header tags with your header tags with keywords, means आप कभी भी आ, अपने H1 का जो टाइटल जो हेडिंग है उसको स्पैम नहीं कर देना चाहिए, मतलब एक ही कीवर्ड को बार बार यूज़ नहीं करना चाहिए, तो कीवर्ड स्टफिंग या स्पैमिंग नहीं होनी चाहिए। Next one is header keep header short and consistent. ऐसा होना चाहिए कि मतलब बहुत बड़ा भी नहीं होना चाहिए और बहुत शॉर्ट भी नहीं होना चाहिए। 3 टू 5 वर्ड्स का जनरली रिकमेंडेड होता है, बट ऐसा कुछ नहीं है कि गूगल ने ऐसा कोई गाइडलाइन नहीं दिया है कि हाँ मतलब इतने ही वर्ड्स या इतने कैरेक्टर्स होना चाहिए, but generally 3 to 5 words use करना रिकमेंडेड है। Next one is do not use same H one on different pages, जो कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी बता दिया है कि सेम H1 को आप मतलब डिफरेंट डिफरेंट पेजेस पे नहीं यूज़ करना चाहिए। H1 and title tags can they be different, ये बहुत लोग क्वेश्चन पूछते हैं कि ये क्या डिफरेंट होना चाहिए या सेम होना चाहिए। ये डिफरेंट होना चाहिए, बट हाँ ये होता है कि उनका मीनिंग जनरली मतलब एक ही जैसा निकलता है, बहुत क्लोजली रिलेटेड होते हैं। बट ऑलरेडी मैंने बता दिया है कि मतलब टाइटल कहाँ दिखता है और H1 कहाँ दिखता है, तो दोनों क्लोजली रिलेटेड होते हैं, बट आपको दोनों को डिफरेंट रखना चाहिए। बट हाँ मीनिंग कुछ ऐसा नहीं निकल जाना चाहिए जो कि उस पेज से रिलेटेड ना हो। How many levels of header tags are there, तो ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि H1 से लेकर करके H2, H3, H4, H5, and H six, total six तक होते हैं, बट जनरली जो यूज़ होते हैं H one to H three use होते हैं आ, कहीं पे भी किसी भी वेब पेजेज में। अब इसको एग्जाम्पल के थ्रू देखना है कि हाँ रियली में कहाँ पे आप देख सकते हैं, तो उसको अभी मैं दिखा देता हूँ। अब जैसे सपोज दैट मैंने यहाँ पर एक सर्च डाला डिजिटल मार्केटिंग, और डिजिटल मार्केटिंग में आ, आपको पता है कि मतलब पहले ही मैं बता चुका हूँ कि ये क्या होता है, ये यूआरएल होता है। इसके बाद जो ये आता है टाइटल टैग, ये टाइटल टैग जो लिखे हुए हैं उसके वजह से यहाँ पर दिखा रहा है what is digital marketing, digital marketing overview. तो ये सारे टाइटल टैग, और इसके नीचे होता है डिस्क्रिप्शन, ये डिस्क्रिप्शन लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर टाइटल टैग दिख रहा है, लेकिन जो इस पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो दिखता है ये टाइटल टैग नहीं है, ये क्या है, H1 tag होता है, ये जो मेन होता है। अब इसको आपको देखना है तो क्या करिए, सिंपल इसका सोर्स कोड ओपन कर लीजिए। कैसे करेंगे, कंट्रोल यू को प्रेस कर दीजिए। आप कंट्रोल यू जैसे ही प्रेस करेंगे आपका सोर्स कोड ओपन हो गया उस webpage का। आपको अब देखना है तो सिंपल कंट्रोल एफ कर दीजिए और यहाँ पर सर्च ऐसे लगाइए H1। अब आप सर्च कीजिए, देखिए यहाँ पर what is digital marketing H one में रिटर्न है। तो ये होता है, ऐसे आप चेक भी कर सकते हैं। और इस पूरे webpage पे देखेंगे केवल एक ही H1 tag है, बट अभी आप H2 चेक कीजिए तो H2 में भी मल्टीपल, देखो H2 यहाँ पे नाइन H2 यूज हुए हैं, बट H1 एक ही है। तो ये ऑप्टिमाइज webpage है, ये प्रॉपरली ऑप्टिमाइज किया गया है। इसमें आप देखो कि H2 यहाँ पर यूज़ किया गया है। अब ये देखो आप डिजिटल मार्केटिंग मैटर्स, इसको आप जा कर के यदि वेबसाइट पर सर्च डालना है तो आप सर्च भी डाल सकते हो वहाँ पर, और आप देख भी सकते हो कि कहाँ पे, ये देखो आप इस वेबसाइट पे यहाँ पर आ रहा है तो H2 में आ रहा है, और H1 में सबसे पहले यानी सबसे टॉप में H1 यूज़ हुआ, उसके बाद जब सब हेडिंग आई तो यहाँ पर H2 यूज़ हो रहा है, फिर उसके नीचे भी H2 यूज़ हो रहा है। तो इस तरीके से आप किसी भी वेबसाइट पे जाकर करके आप उसका सोर्स कोड से चेक कर सकते हैं कि H1 tag कहाँ पे यूज़ हुआ है और कितनी बार यूज़ हुआ है। तो जैसे पहले ही बताएं कि H1 tag more than one time नहीं यूज़ करना चाहिए। तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा header tag कहाँ पे यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, कैसे ऑप्टिमाइज़ करते हैं। और अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे next topic. Thank you, thanks for watching.